इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तपाएं मुखतार अंसारी को यूपी लाया जा रहा है इसमग यूपी पुलिस का काफिला रास्ते में है और रोपर चैनल से निकले हुए यूपी पुलिस की टीम को तकरीबन दो घंटे का वक्त बीच चुका है तो यह रोपर टुबांदा की यह सारी तस्वीन आप लाइब इंडिया टीवी पर देख रहे हैं पूरा काफिला होगा उसके बाद सोणी पत करीब आदे से अधे घंटे से लेकर 40 मिनट का रास्ता दिल्ली यहां से मैं दिखा रहा हूंगो दिल्ली 111 कीुलोमीटर है और मुर्थल 65 K Sar 실nथ होगा 55 क्लोमीटर है मुर्थल जहां से के या कम्पी है वहा यह मुर्थल जहां से केमपी है वहाँ यह 65 किलोमेटर यहां से कुल रहा गया है तो आप मानके चलिए कि करीब 60 मिनट के अंदर एक से ओड़ घंटे के अंदर यह पूरा जो काफिला है वह एंट्री कर जाएगा तो पानिपत लगबग अब यह पूरा काफिला जो है वह पूह प एक गाड़ी पीछे है दो गाड़िया आगे चल रही है किस तरीकी से पुलिस ने इस पूरी एम्बूलेंस को घेरा है यह लाइव वीजुल हम अपने कैमरे के जरिये दिखा रहे हैं और उसके पीछे आप जिपसी देख सकते हैं साथ में यह पुलिस की जिपसी चल रहे हैं एम्बूलेंस के दोनों तरफ तीनों तरफ किस तरीकी से पुलिस जो सीओ की गाड़िया है वो चल रही है कुछ फासले को पर पीछे एक गाड़ी है सीओ की इसके लिफ साइट पर गाड़ी चल रही है तीन गाड़िया आगे चल रही है चार गाड़िया पीछे एम्बूल मुखतारी ने कहीं हैं विराने में छुड़वा दी ताकि उसे उस तक ट्रेस ना किया जा सके बहराल यह सब पुछ हुआ है इतना तमाशा हुआ है उसे यूपी लाने के लिए हमारे साथ विशाल प्रताप सिंग भी जुड़ गए हैं विशाल सुप्रीम कोट को भी यह कहना पड़ा कि पंजाब सरकार छोटी छोटी मेडिकल रीजन्स की वजह से मुखतार अंसारी को यूपी भेजने से रोक नहीं सकती है जो बिमारियां बताई गई हैं क्योंकि मैं आम्बिलन्स का जिकर करना था इसलिए जो बिमारियां अदालत में मुखतार अंसारी की तरफ से बताई गई उसको है उसमें diabetes, hypertension यानी की BP, back pain और skin allergy ये आम बिमारियां बताई गई है जिसकी बज़ए से दो साल से वो यूपी आने से बचता रहा और जानकर हिरानी होगी दर्शकों को 26 वारंट यूपी की अदालत ने निकाले उसे लाने के लिए लेकिन पंजाब सरकार ने उसे यूपी नहीं जाने दिया, इन medical reasons की वज़े से, इन पर तो ambulance लाना भी बनता नहीं है, बिशाल सवर्फ ब्रकूं सही कर रहे हैं, क्यूखि जिस तरीके से आरोफ लगाए गये थे और उसकेबाद बहाँ से जवाब दिये जाते थे, वो निशीड तौर पर कहीं भी अपने आपे टिकने लाइक प्रतारोप नहीं थे लेकिन चुकि पंजाब सरकार लगाता इस मामले में मुक्तार अंसारी को सपोर्ट कर रही थी, मुक्तार अंसारी का पक्ष ले रही थी, एक मामले में, एक रंगदारी के मामले में वो मुक्तार अंसारी को दो साल से जादा समय से पंजाब में र है जो दिर असलंब बहुत जादा ही हिनित होते हैं जिसमें हत्य की सब्सक्राइब का एतस नहीं का रहे हैं तो अगर किसी यह उन機 पास रखे उसको प्तरप्रधेश में नजाने दे जारे तो उसके यह थे ज्यादा अपने ज़्यादा समझता है और दिक्कत और परिशानियों को सामना नहीं करना पड़ता है वो परिशानियां वो दिक्कते हैं उत्तर पर देश सरकार ने अपने ही देश हैं है क्योंकि पंजाब सरकार जो पंजाब सरकारी के लिए खड़ी हुई की सामने यह बात हवा हवाई मालूम नहीं पड़ती इसके भी कुछ सबूत हैं आपको बताएंगे एक छोटे से ब्रेक के बात नमस्ते मैं हूं मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ